इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Dasashil 20 mg tablet का इस्तेमाल ब्लड कैंसर यानी कि क्रोनिक माइलोइड ल्यूकेमिया के इलाज के लिए किया जाता है। इसका उपयोग उन रोगियों में किया जाता है जिनकी बीमारी का इलाज ल्यूकेमिया के लिए अन्य दवाओं के साथ नहीं किया जा सकता है या जो साइड इफेक्ट के कारण इन दवाओं को नहीं ले सकते हैं। Dasashil 20 मिलीग्राम टैबलेट को खाने के साथ या बिना खाए लिया जा सकता है, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा लाभ पाने के लिए इसे रोजाना एक ही समय पर लेने का प्रयास करें। आपका डॉक्टर तय करेगा कि कौन सी खुराक आवश्यक है और आपको इसे कितनी बार लेने की आवश्यकता है। यह इस बात पर निर्भर करेगा कि आपके लिए क्या इलाज किया जा रहा है और समय-समय पर बदल सकता है। आपको इसे ठीक वैसे ही लेना चाहिए जैसे आपके डॉक्टर ने सलाह दी है। इसे गलत तरीके से लेना या बहुत ज़्यादा लेना बहुत गंभीर दुष्प्रभाव पैदा कर सकता है। आपको लाभ देखने या महसूस करने में कई सप्ताह या महीने लग सकते हैं, लेकिन जब तक आपका डॉक्टर आपको नहीं बताता तब तक इसे लेना बंद न करें। मतली, उल्टी, पेट में दर्द और दाने इस दवा के कुछ सामान्य दुष्प्रभाव हैं। कुछ मामलों में इससे दिल की धड़कन बढ़ सकती है और निम्न या उच्च रक्तचाप हो सकता है। यदि ऐसा होता है तो अपने डॉक्टर से परामर्श लें। आपका डॉक्टर नियमित रूप से आपके रक्तचाप की जांच कर सकता है। इस दवा को लेने के दो घंटे के भीतर एंटासिड के सेवन से बचने की सलाह दी जाती है। यह दवा आपके रक्त में रक्त कोशिकाओं की संख्या को कम कर सकती है, जिससे संक्रमण की संभावना बढ़ जाती है। आपके रक्त कोशिकाओं की जांच के लिए नियमित रक्त परीक्षण की आवश्यकता होती है। कई अन्य दवाएं इस दवा को प्रभावित या प्रभावित कर सकती हैं, इसलिए अपनी स्वास्थ्य सेवा टीम को उन सभी दवाओं के बारे में बताएं जिनका आप उपयोग कर रहे हैं। गर्भावस्था के दौरान या स्तनपान के दौरान इस दवा की सिफारिश नहीं की जाती है। यदि आप उपचार के दौरान चक्कर आना या धुंधली दृष्टि का अनुभव करते हैं तो आपको ड्राइविंग से बचना चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।